हेलो दोस्तों, मैं SUNIL KUMAR स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल क्रैकर जीएस एकेडमी में। कैसे हैं दोस्तों आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी दोस्तों। तो दोस्तों कल के लिए सॉरी दोस्तों, कल संडे था, एक्चुअली ज़्यादा ही काम हो जाता है मुझे, तो कल क्लास नहीं कर पाया। और आज दोस्तों अगर लेट क्लास हो रही है तो उसका वजह यह है कि दोस्तों क्योंकि हमें कहीं बाहर जाना था आज, तो इसीलिए जो थोड़ा लेट हो गया, तो मैं आज अभी थोड़ा लेट क्लास कर अपलोड करूँगा, तो इसलिए सॉरी दोस्तों। बाकी सर दोस्तों जो भी जैसे कि हम लोग पढ़ रहे थे वही अभी हम लोग शुरू करेंगे। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हैं, है ना, जो पुराने मेरे साथ जुड़े हैं उनको पता है कि हम लोग यहाँ क्या पढ़ रहे हैं दोस्तों, ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं। ज्योग्राफी में दोस्तों हम लोग INDIAN GEOGRAPHY की क्लास कर रहे हैं। INDIAN GEOGRAPHY में दोस्तों हम लोग काफ़ी कुछ कर रहे हैं। और रिसेंटली हमारा जो दोस्तों लास्ट क्लास में जो हमारा टॉपिक्स हुआ था वो हमारा दोस्तों होता इंटर वाटर, है ना, इंटरनल वाटर वेज, मतलब अंतर्देशीय जलमार्ग, यानी भारत के अंदर जो जलमार्ग हैं हम उनके बारे में पढ़ रहे थे दोस्तों। उससे पहले अगर मैं बात करूं दोस्तों तो जैसे कि जो भी मेरे अगर दोस्त मेरे चैनल पर अगर नए जुड़े हैं तो उनका मेरे चैनल पर स्वागत है दोस्तों। और हाँ दोस्तों, उन वो क्या करना है, उनको मेरी क्लास में दोस्तों रुक कर देखना है। और हाँ दोस्तों, अभी मैं आपको एक दूसरी न्यूज़ बताने वाली हूँ, बट वो क्लास शुरू करते करते हम लोग करेंगे। पहले हम लोग जो कर रहे हैं पहले उसको शुरू करते हैं, फिर इसके बाद बीच में कुछ चीज़ें बतानी है आपको, तो वो हम करेंगे। तो दोस्तों अगर हम बात करें, ठीक है दोस्तों, तो हाँ जो नए आए थे मैं उनकी बात कर रहा था दोस्तों, उनकी अगर हम बात करें तो दोस्तों क्या करना है उन लोगों को, उनको दोस्तों मेरी चैनल पर पहले तो पूरी क्लास देखनी है दोस्तों। आपको अगर अच्छी लगती है क्लास तो दोस्तों आप मेरे साथ कंटिन्यू करिए और दूसरों को भी फिर बताइएगा। और दूसरी चीज़ दोस्तों, अभी तक जैसे कि मान लीजिए आप आज मेरे साथ जुड़े हैं, आपको पीछे क्लासेस नहीं है, तो आपको क्या करना है, मेरे ही नाम से सर्च कर लेना है क्रैकर जीएस एकेडमी के नाम से, और आपको वहाँ पे सारी क्लासेस मिल जाएंगी। और आपको क्या करना है फिर सीधे, और जैसा कि आप फिर आपको पीछे की जितनी भी क्लास मैंने करा रखी है वो आपको कर लेना है, तो आपका क्या होगा, आपकी पूरा हो जाएगा सिलेबस। और जैसा कि आप लोग जानते हैं दोस्तों कि मैंने आप लोगों से कहा रखा है कि जब तक ज्योग्राफी ख़त्म नहीं होगी दोस्तों, यानी INDIAN GEOGRAPHY जब तक ख़त्म नहीं होगी दोस्तों, तब तक दूसरा सिलेबस, दूसरा कोई सब्जेक्ट नहीं उठाएंगे। और फिर इसके बाद देन आप लोग जो सब्जेक्ट कहेंगे, हिस्ट्री, पॉलिटी, आप जो भी कहेंगे मैं वो पढ़ाना शुरू कर दूंगा। बट जब तक ज्योग्राफी, मैं INDIAN GEOGRAPHY जब तक ख़त्म नहीं हो जाते तब तक दोस्तों हम लोग दूसरा कोई सब्जेक्ट नहीं लेंगे, क्योंकि हमने कहा रखा कि हम पूरा कराएंगे, जो भी कराएंगे हमारा यहाँ पे पूरा मोटिव जो है, मेरा उद्देश्य है कि जो भी सब्जेक्ट मैं शुरू करूँ उसका पूरा ख़त्म करूँ। क्योंकि दोस्तों, क्योंकि आप लोगों को बहुत दिक्कत हो जाती है, मान लीजिए चार यहाँ पढ़े फिर नहीं मिल रहा तो कहीं दूसरी जगह सर्च कर रहे हैं, तो वो प्रॉब्लम आपको फेस ना करने पड़े दोस्तों। तो इसीलिए मैं आपको सारा सॉल्यूशन मैं आपको एक ही जगह दूंगा, ठीक है दोस्तों। और आप लोगों को पता है दोस्तों, बहुत हम लोग डिटेल से करते हैं, एक एक चीज़ को बहुत आराम से करते हैं। तो मेरे साथ आपको अगर पढ़ना है तो दोस्तों थोड़ा पेशेंस बनाना पड़ेगा, क्योंकि मैं उस तरीके से नहीं पढ़ाना चाहता कि जो आपको एक दिन में मान लीजिए रिवर्स लेके आए तो एक दिन में पूरी रिवर्स ख़त्म हो गई, एक दिन में कोई और टॉपिक ले आए तो वो, वो मैं सतही वाला पढ़ाना वाला यहाँ काम नहीं है मेरे पास। मैं जो पढ़ाऊँगा डिटेल्स तो आपको प्रॉपर अच्छे तरीके से चीज़ें समझ में आएंगी, भले एक की जगह दो क्लास लगे, दो की जगह तीन क्लास लगे, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको समझ में आना चाहिए, आपका क्वेश्चन सॉल्व होना चाहिए, ये सीधा मेरा मोटिव है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों चलिए हम लोग कल जो लास्ट में क्लास कर रहे थे दोस्तों उसको शुरू करते हैं। जो टॉपिक्स हम लोग दोस्तों लास्ट में अगर बात करें तो इंटरनल वाटर वेज। अब दोस्तों घबराइएगा मत कि यहाँ जो इंग्लिश लिख रहे हैं तो हम अभी हिंदी में लिखें, हमारे यहाँ जो लैंग्वेज है वो डोमिनेंट दोस्तों हिंदी ही रहती है, बट समझ में आपको दोनों में अंतर्देशीय जलमार्ग। दोस्तों इसको अंतर्राज्यीय जलमार्ग मत लिखिएगा, अंतर्देशीय जलमार्ग, ठीक है दोस्तों। अंतर्राज्यीय जलमार्ग का मतलब होता है दो राज्यों के अंदर या दो राज्यों के अंदर या एक ही राज्य के अंदर जो जलमार्ग होता है उसको अंतर अंतर्राज्यीय जलमार्ग बोलते हैं, ठीक है। वो दूसरी चीज़ होती है और ये अंतर्देशीय यानी देश के अंदर, चाहे वो एक एक राज्य से दूसरे राज्य में जा रहा हो, चाहे राज्य के अंदर ही हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है दोस्तों। तो ये थोड़ा अंतर है, आपको याद रखना है कि अंतर्राज्यीय और अंतर्देशीय जलमार्ग में डिफरेंस होता है, है ना। अंतर्राज्यीय जल विवाद हम लोग नदी जल विवाद पढ़ते हैं, वो अलग चीज़ होता है, ये अलग चीज़ है दोस्तों। तो दोस्तों अंतर्देशीय जलमार्ग में हमने आपको पहली चीज़, आप मैं रिवीजन करा देता हूँ, फिर आपको नए टॉपिक में आता है। जैसे कि हम लोग जानते हैं, आप लोग जो पुराने हैं वो तो जानते ही मेरे क्या है मेरा पैटर्न। पैटर्न क्या रहता है कि हम लोग जो पहले पढ़े होते हैं पिछली क्लास में उसको रिवीजन करते हैं, देन हम लोग क्या करते हैं जो नया टॉपिक्स होता है उसको शुरू करते हैं। तो दो मिनट लगेगा दोस्तों रिवीजन करने में, मैं जल्दी जल्दी आपको फटाफट बता देता हूँ। तो पहली चीज़ तो मैंने ये बता दी कि अंतर्देशीय जलमार्ग क्या होता है। अंतर्देशीय जलमार्ग वो होता है जो भारत के अंदर जल के माध्यम से किसी भी सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने के लिए उपयोग किया जाता है, जल के माध्यम से किसी भी वस्तु को, तो वो अंतर्देशीय जलमार्ग हो जाएगा। दूसरी चीज़ मैंने बताया था दोस्तों, हमारे देश में लगभग चौदह हज़ार पाँच सौ किलोमीटर अंतर्देशीय जलमार्ग विकसित किए जा चुके हैं, बट जिसमें से हम दोस्तों नदियों द्वारा मात्र साढ़े बावन सौ किलोमीटर का इस्तेमाल करते हैं और नहरों द्वारा दोस्तों बनाए गए जलमार्ग का मात्र हम लोग चार हज़ार यानी चौदह हज़ार पाँच सौ किलोमीटर बनाए गए हैं, उसमें भी हम लोग लगभग नौ हज़ार साढ़े नौ हज़ार के आसपास दोस्तों हम लोग इसका यूज़ कर रहे हैं। यानी अभी भी हम लोग का लगभग पाँच हज़ार जलमार्ग जो विकसित है वो भी हम लोग उसका पूरी तरीके से यूज़ नहीं कर पा रहे, ठीक है। सबसे बड़ी तो होता ही है। दूसरी चीज़ ये है कि दोस्तों अगर मैं बात करूँ अंतर्देशीय जलमार्ग इंपॉर्टेंट क्यों है, तो दोस्तों क्योंकि इनकी ले जान इन, इनका इंपॉर्टेंस इसलिए दोस्तों है क्योंकि इनके द्वारा अगर हम किसी भी चीज़ का ट्रांसपोर्टेशन करते हैं, जैसे हम लोग रोड बाय रोड ट्रांसपोर्टेशन करते हैं तो उसका कॉस्ट सबसे ज़्यादा होता है। बाय रोड कॉन्सेंट्रेशन यानी सड़क द्वारा अगर किसी भी देश का ट्रांसपोर्टेशन यानी परिवहन अगर हो रहा है, किसी भी माल को ले जाने के लिए अगर हम रोड का इस्तेमाल कर रहे हैं तो सबसे ज़्यादा दोस्तों उसी में पैसा खर्च होता है हमारा। अगर फिर इसके बाद हम रेलवे में करते हैं तो रेलवे जो है जो रोड से कम कॉस्टली होता है, मतलब कम खर्चीला होता है। बट अगर हम रेल को और इसको साइड कर दें थोड़ा, इस पर कम डिपेंडेंट हो जाए और वाटर पे अगर हम डिपेंडेंट ज़्यादा हो जाएँ दोस्तों, यानी वाटर द्वारा जो जलमार्ग हैं उनका हम इस्तेमाल ज़्यादा करना शुरू कर दें तो उससे क्या होगा दोस्तों, हमारा जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो दोस्तों कम हो जाएगी, परिवहन लागत जो होगी कम हो जाएगी। तो उससे क्या फ़ायदा होगा, परिवहन लागत कम होने से दोस्तों क्या बेनिफिट हो जाएगा? बेनिफिट ये होगा दोस्तों, मान लीजिए हम किसी भी सामान को ले जाने के लिए परिवहन लागत, क्योंकि किसी भी सामान को जो भी सामान होता है उस पर दोस्तों पूरा टोटल जुड़ता है। एक तो प्रोडक्शन कॉस्ट उसकी, जो भी उसका उत्पादन कॉस्ट लगा वो जुड़ता है, यानी उत्पादन लागत जुड़ती है दोस्तों, और उसके साथ उसका परिवहन यानी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी जुड़ता है, यानी परिवहन लागत भी जुड़ती है। तो उससे क्या होगा, जितना ज़्यादा परिवहन लागत, अभी देखिए प्रोडक्शन कॉस्ट सब जगह मोस्टली एक जैसा होगा, मगर हम अगर उसका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम कर लें तो सामान का जो है, जो भी वैल्यू है दोस्तों हम उसमें कम कर सकते हैं। तो इसीलिए, और सबसे मेन चीज़ ये होती है कि देखिए देखिए दोस्तों, हम रोड द्वारा अगर किसी भी सामान को एक किलोमीटर या मान लीजिए एक एक किलो, वो सॉरी दोस्तों, एक लीटर तेल से एक किलोमीटर ले जाने में हमको 24 टन सामान हम ले जा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। रेल से हम दोस्तों वही 25 टन ले जा सकते हैं, मैंने कल बताया। और वही हम अगर जल मार्ग का इस्तेमाल करें तो दोस्तों एक लीटर तेल एक किलोमीटर ले जाने में दोस्तों हम एक सौ, एक सौ पाँच टन ले जा सकते हैं। यानी सोनो देखिए दोस्तों, हम जल मार्ग द्वारा, देखिए मैंने कल ये बता रखा है मगर मैं इसको जल्दी, जल मार्ग द्वारा दोस्तों हम एक किलोमीटर एक लीटर में, एक लीटर पेट्रोल में हम एक चौबीस, मात्र चौबीस टन ले जा सकते हैं, यानी एक किलोमीटर हम चौबीस टन को एक लीटर तेल से ले जा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दूसरा दोस्तों हम इसी को दोस्तों अगर हम रेल कर दें, ठीक है, रेल की बात करें तो रेल दोस्तों, रेल दोस्तों एक किलोमीटर सामान चौबीस टन में, न एक किलोमीटर सामान एक लीटर, सॉरी दोस्तों एक किलोमीटर, दोस्तों सुनिए, एक लीटर में हम एक किलोमीटर, ठीक है दोस्तों, कितना सामान ले जा सकते हैं, एक सौ, सॉरी दोस्तों पचासी टन, थोड़ा, ठीक है दोस्तों, मतलब एक लीटर तेल से हम एक किलोमीटर तक मात्र पचासी टन ले जा सकते हैं। यहाँ से तो दोस्तों थोड़ा ज़्यादा हो गया, बट यही देखिए अगर हम जलमार्ग का इस्तेमाल करें दोस्तों, ये सॉरी दोस्तों ये जलमार्ग नहीं है, ये सड़क है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, ये सड़क है, सॉरी दोस्तों, ये यानी हम जो रोड है, रोड से दोस्तों हम एक लीटर तेल में एक किलोमीटर तक मात्र हम चौबीस टन ले जा सकते हैं। फिर से सुनिएगा दोस्तों, वहाँ थोड़ा कन्फ्यूजन हो गया था। रेल से दोस्तों हम एक लीटर तेल में एक किलोमीटर तक मात्र पचासी टन सामान ले जा सकते हैं, यानी हम एक किलोमीटर जाने में एक लीटर तेल जितना खर्चा होगा जो भी, उसका हम मात्र पचासी टन ले जा सकते हैं, ठीक है ना दोस्तों। वही अगर हम दोस्तों इसका यूज़ अगर हम जलमार्ग में करें दोस्तों, ठीक है दोस्तों, जलमार्ग, तो जलमार्ग में हम दोस्तों एक लीटर तेल से एक किलोमीटर तक, एक किलोमीटर तक, ठीक है दोस्तों, कितना सामान ले जा सकते हैं, एक सौ पाँच टन। अब सोचिए दोस्तों, हम एक लीटर से चौबीस टन सिर्फ माल ले जा पा रहे हैं, यहाँ एक लीटर से मात्र हम पचासी टन सामान ले जा पा रहे हैं, और वहीं हम एक लीटर से एक सौ पाँच टन ले जा सकते हैं। तो दोस्तों एक लीटर का जो भी, एक लीटर का जो भी कॉस्ट होगा दोस्तों वो किसमें जुड़ेगा, इस एक सौ पाँच में, यानी कम हो जाएगा, प्राइस क्या होगा माल का कम हो जाएगा, यहाँ ज़्यादा रहेगा, यहाँ उससे कम रहेगा, और यहाँ सबसे कम रहेगा।
ठीक है दोस्तों, तो ये है। ऐसे अगर हम बात करें दोस्तों तो जलमार्ग किसका किसका किससे मतलब सबसे ज़्यादा जलमार्ग कहाँ विकसित है? तो दोस्तों अगर हम बात करें चाइना, चाइना ने दोस्तों अपनी कुल परिवहन लागत यानी कुल कुल आयात निर्यात का जो उसने दोस्तों अपने देश के अंदर दोस्तों 8.7 किलोमीटर परसेंट दोस्तों, सॉरी दोस्तों 8.7 प्रतिशत दोस्तों जो परिवहन कुल परिवहन का 8.7 परिवहन जो उसका जो आयात निर्यात का जो माध्यम वो जलमार्ग है दोस्तों। और यही तरह अगर हम यू इसकी दोस्तों यूएसए की बात करें तो यूएसए की दोस्तों कुल परिवहन लागत, कुल परिवहन का मतलब कुल परिवहन प्रतिशत जो होता है उसका दोस्तों 8.3 प्रतिशत जो परिवहन दोस्तों वो भी उसने अपने जलमार्ग द्वारा विकसित किया। यही अगर हम यूरोप की बात करें तो उसने सेवन, सेवन प्रतिशत का परिवहन होता है। मगर हम भारत की बात करें दोस्तों सबसे बड़ी दिक्कत क्या है देखिए दोस्तों, यहाँ का मात्र जो दोस्तों 0.5 प्रतिशत यानी कुल परिवहन का मात्र हम लोग 0.5 प्रतिशत जो है जलमार्ग द्वारा करते हैं। तो दोस्तों कितना देखो कितना फ़र्क है हमारा और चाइना के बीच में दोस्तों इस मामले में अगर हम बात करें तो दोस्तों ये कुछ चीज़ें थी। फिर एक चीज़ मैंने बताई थी दोस्तों कि अंतर्देशीय जलमार्ग के रखरखाव के लिए दोस्तों एक प्राधिकरण बनाई गई है जो उन्नीस सौ छियासी में बनाई गई थी, भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण उन्नीस सौ छियासी में बनाया गया था, जो क्या करता है अंतर्देशीय जलमार्ग जो होते हैं उनका रखरखाव करता है। ठीक है दोस्तों, एक साल बाद इसको क्या कर दिया गया था, इसी अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का दोस्तों इसको निगम बना दिया गया था दोस्तों। ठीक है दोस्तों, फिर इसके बाद दोस्तों अंतर्देशीय जलमार्ग अधिनियम दो हज़ार दोस्तों सोलह पारित हुआ, जिसमें दोस्तों एक सौ एक जलमार्ग सॉरी दोस्तों 111 राष्ट्रीय जलमार्ग विकसित करने की योजना बनाई गई, बट मात्र अभी तक दोस्तों छः ही राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित हो चुके हैं, यानी अभी तक मात्र छः राष्ट्रीय जलमार्ग जो हैं संचालित हैं। तो दोस्तों अब हमको यहीं तक कल हमने उस परसों हमने दोस्तों छोड़ा था लास्ट में, आज हम लोग यहीं से शुरू करेंगे। ठीक है दोस्तों, जो चीज़ें मैं देखो यहाँ पे दोस्तों जल्दी जल्दी बताया उसका मकसद यह है कि ये चीज़ें मैं पीछे पढ़ा चुका हूँ, बस मैं इसे रिवाइज कराने के क्रम में जल्दी जल्दी बता रहा था। आप जब पीछे क्लास की क्लास की क्लास देखेंगे तो आपको पूरी सी चीज़ें एकदम आराम से और अच्छे समझ में आएंगी। ठीक है दोस्तों, तो जल्दी के क्रम में यहाँ थोड़ा मैं कंफ्यूज भी हुआ तो उसके लिए सॉरी दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम बात करते हैं अंतर्राज्यीय सॉरी दोस्तों अंतर्देशीय राष्ट्रीय जलमार्ग। दोस्तों बात यह है ना, पेपर दे के आया हूँ, इसके बाद क्या हुआ अभी खाना खाया तुरंत आके वीडियो लेने लगा, तो मैं अभी मतलब पेपर दिला के आया हूँ, थोड़ा बाहर से कहीं गया था, तो उस चक्कर में क्या है कि मैं थोड़ा मिक्स हो जा रहा है। ठीक है दोस्तों, तो उसके लिए सॉरी। तो हाँ, हम लोग बात करते हैं अंतर्देशीय जलमार्ग, अंतर्देशीय जलमार्ग। ठीक है दोस्तों, अंतर्देशीय जलमार्ग। ठीक, तो इनकी अगर हम बात करें दोस्तों ठीक है, इनकी अगर हम बात करें दोस्तों तो देखो दोस्तों क्या है, हमने बताया कितने हैं वर्तमान में। अब हेडिंग डालिएगा, वर्तमान में हमने बता लिखा रखा है कि वर्तमान में कितने हैं। वर्तमान में छः राष्ट्रीय जलमार्ग हैं हमारे यहाँ भारत में, ठीक है, जिनमें से मैंने छः के छः नाम भी कल लिखा है दोस्तों। कल की क्लास अगर आप देखेंगे तो कुछ नहीं है, उनका नाम कैसे होगा, राष्ट्रीय जलमार्ग वन, राष्ट्रीय जलमार्ग टू, राष्ट्रीय जलमार्ग थ्री, राष्ट्रीय जलमार्ग फोर, राष्ट्रीय जलमार्ग फाइव, राष्ट्रीय जलमार्ग सिक्स, ठीक है दोस्तों। तो आज हमारा काम क्या है, हम उन्हीं राष्ट्रीय मार्ग जलमार्गों के बारे में लिखेंगे। तो दोस्तों पहला राष्ट्रीय जलमार्ग जो है, राष्ट्रीय जलमार्ग, इसमें रहेगा हेडिंग फर्स्ट है ये जलमार्ग, राष्ट्रीय जलमार्ग कौन सा, ये पहला है, ठीक है ना, ये पहला है। इसमें क्या है दोस्तों, दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं, एक क्या है कि जैसे कि मान लीजिए हम अभी जो भी क्लासेस कर रहे हैं, तो अब हम लोग का क्या रहेगा कि जैसे मान लीजिए हम लोग वीक हफ्ते में छः दिन जो भी करते हैं, मंडे टू फ्राइडे सैटरडे तक दोस्तों, मंडे टू सैटरडे तक दोस्तों हम लोग जो भी चीज़ें करते हैं उसका क्या करेंगे। अब मैं सोच रहा हूँ कि संडे को एक आप लोग का क्या रख लिया जाए, डाउट क्लास भी रख लिया जाए, ताकि जो भी आप लोग एक हफ्ते मुझसे पढ़ते हैं, अगर कोई डाउट होती है तो मैं आप उसकी संडे वाले दिन एक लाइव क्लास रख लेते हैं, एक टाइम फिक्स कर लेंगे हम लोग, उसी दिन संडे वाले दिन मिल लेंगे। और जो भी डाउट आप लोगों का रहेगा पिछले पिछले जितना पिछली क्लास तक नहीं, जो छः दिन पढ़ा है वो नहीं, उससे मतलब नहीं है, जो भी पीछे पढ़ा चुके हैं या जो रिवर्स मैंने पढ़ाए हैं या जो भी मैंने पर्वत पठार जो भी मैदान पढ़ा है, अगर उससे भी संबंधित आपको कोई क्यूरीज आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा हो तो दोस्तों आप मुझसे वो भी पूछ सकते हैं डाउट क्लास में। ये मेरा प्लान है दोस्तों। तो मैं संडे संडे अब हम लोग यही करेंगे दोस्तों, हफ्ते में छः दिन जो भी पढ़ेंगे वो दोस्तों उसका डाउट रखेंगे संडे वाले दिन। संडे को एक दिन एक दिन हम आप लोग बता दीजिएगा कौन सा टाइम आप लोग को बेस्ट रहेगा, वरना फिर मैं अपने अकॉर्डिंग टाइम फिक्स कर लूँगा। बट आप मैं फ्राइडे तक आप, आप लोग का वेट करूँगा, जो भी आप टाइमिंग बताएंगे मुझे मैं उसी के अकॉर्डिंग जो मतलब मेजोरिटी में रहेगा मैं उसी अकॉर्डिंग क्या कर लूँगा, एक लाइव क्लास रख लूँगा। उसके बाद फिर क्या करेंगे हम लोग, वरना वरना फिर क्या होगा कि मैं अगर जब आप लोग नहीं बताएंगे तो दोस्तों फिर मैं अपना एक टाइम बता दूंगा आप लोगों को, तो फिर उसी टाइम पर वैसे मोस्टली हम लोग संडे के टाइम सुबह ग्यारह बारह के आसपास रखेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा दोस्तों, क्योंकि वहीं पर बाकी जो आप लोग सजेस्ट करें वहाँ उस टाइम पे भी हो सकता है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं। ये कुछ था, ठीक है दोस्तों। तो राष्ट्रीय जलमार्ग सब देखिए, अब इसमें दोस्तों सबसे रिलैक्स हो जाइए, अभी तक तो हम लोग रिवीजन कर रहे थे, अब आराम से पढ़िएगा। क्या देखिए, राष्ट्रीय जलमार्ग में पढ़ते समय दोस्तों आप लोगों को दो दो तीन चीज़ें याद रखनी है। सबसे पहली चीज़ तो ये कब बना, यानी कब है ना, यानी कब, सबसे पहला इसका पॉइंट जो होगा कब है ना, कब, एक क्वेश्चन ये होगा, ठीक है दोस्तों। फिर दूसरी चीज कहाँ, दूसरा मैं बड़ा बड़ा, कब के बाद कहाँ, ठीक है। अब जलमार्ग है तो कोई नदी होगी, है ना, कोई नदी होगी या कोई नहर होगी, कुछ तो किसी जलमार्ग है तो किसी चीज़ पे तो बना होगा ना, या नदी पे बनी हो बना होगा या किसी नहर पे बना होगा, ठीक है। तो कब यानी किस वर्ष बना है, कहाँ यानी कहाँ से कहाँ तक, है ना, कहाँ से कहाँ तक का मतलब यही होगा, कहाँ मतलब कहाँ से कहाँ तक, और नदी किस, कोई नदी बना होगा ना तो किसी नदी पर, किस नदी पर, ठीक है, ये तीन। और इसके अलावा कोई फैक्ट रहेगा अन्य, है ना, इसी में अगर अन्य, अगर कोई और फैक्ट रहेगा तो अन्य। अब यही चार चीजें रहेंगी इसमें, हर नदी पे यही चीज पे चार चीजें आपको फोकस करना है। सबसे पहले कब, कहाँ, किस नदी पर या किस नहर पर, या अन्य कोई फैक्ट उसमें महत्वपूर्ण रहता है तो, ठीक है दोस्तों। तो अगर हम राष्ट्रीय जलमार्ग फर्स्ट की बात करें, ये चार स्ट्रक्चर है, हम लोग इसी को अकॉर्डिंग करते रहेंगे, ये नंबर मिटाते रहेंगे, बस खाली कुछ नहीं करना रहेगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों कब बात करें, अगर राष्ट्रीय जलमार्ग फर्स्ट कब बना है, तो दोस्तों इसकी बात करें तो ये 1986 में इसे में इसे राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया। ऐसे लिख लीजिए, राष्ट्रीय, इसे राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया किया गया है, ठीक है दोस्तों। तो 1986 ये चीज़, ठीक है ना, कब की बात करें तो 1986 में इसे राष्ट्रीय, क्योंकि जलमार्ग, जल तो पहले भी था, इसे मार्ग घोषित करने का समय कब आया, 1986 में इसे राष्ट्रीय जलमार्ग, क्योंकि पहले भी नदी तो ऐसा नहीं कि वो नदी पहले नहीं बहती थी, ऐसा था, मार्ग पहले ही बने थे, बट हम लोगों ने घोषित इसे कब किया, उन्नीस सौ छियासी। तो 1986 में इसे राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया, यानी पहला जो राष्ट्रीय जलमार्ग है, सोचिए दोस्तों, हम लोग देश हमारा कब उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ, उसके बाद दोस्तों उन्नीस सौ छियासी में जा, जाके हम लोगों ने दोस्तों अंतर्राज्यीय जलमार्ग, दोस्तों अंतर्देशीय जलमार्ग विकसित करने की सोचा। दोस्तों पहला राष्ट्रीय जलमार्ग सोचो दोस्तों उन्नीस सौ छियासी में बना, ठीक है दोस्तों, इसीलिए हम लोग अभी तक पिछड़े हुए हैं इस मामले में। कहाँ दोस्तों, तो कहाँ से बात करते हैं तो कहाँ से कहाँ तक, मतलब कहाँ, तो दोस्तों या इलाहाबाद, यूपी का जो इलाहाबाद है, तो इसका दोस्तों होगा इलाहाबाद बाद, ये कहाँ दोस्तों यूपी, ऐसे कर लीजिएगा, से हल्दिया, हल्दिया, ठीक है दोस्तों, इलाहाबाद से हल्दिया यूपी में है। जो हल्दिया कहाँ है दोस्तों, पश्चिम बंगाल, यानी हम बी डब्ल्यू बी लिख दे रहे हैं, वेस्ट बंगाल। तो कहाँ से कहाँ, तो इलाहाबाद से हल्दिया तक इसका विस्तार है, ठीक है ना। और नदी की बात हम दोस्तों अगर हम करें तो मैं इसको भी अलग कलर से लिख दे रहा हूँ। नदी का अगर हम बात करें दोस्तों तो गंगा एवं हुगली नदी, गंगा एवं हुगली नदी। ठीक है दोस्तों, कब की बात हो गई 1986 में, कहाँ से कहाँ तक है? तो इलाहाबाद से हल्दिया तक। इलाहाबाद कहाँ? यूपी में दोस्तों, हल्दिया कहाँ? वेस्ट बंगाल। अन्य फैक्ट में दोस्तों क्या होगा? तो यह भारत का प्रथम राष्ट्रीय जलमार्ग, यह भारत का सबसे बड़ा जलमार्ग है। कहाँ, कौन सा दोस्तों? यह इसमें अन्य में दोस्तों पहला फैक्ट आपका यह रहेगा, यह भारत का, यह भारत का सबसे लंबा जलमार्ग है, सबसे लंबा जलमार्ग है। पहला फैक्ट में अन्य में क्या होगा कि यह भारत का सबसे लंबा जलमार्ग है। ठीक है दोस्तों, चार पॉइंट है। कब बना? तो 1986 में इसे राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया। कहाँ से कहाँ तक है? तो इलाहाबाद से हल्दिया तक इसका विस्तार है। इलाहाबाद यूपी, हल्दिया दोस्तों वेस्ट ऑफ बंगाल, यानी इलाहाबाद यूपी से लेकर इलाहाबाद ये वेस्ट ऑफ बंगाल तक इसका विस्तारित। नदी कौन से है तो दोस्तों हुगली, गंगा एवं हुगली नदी पर इसका बना है ये दोस्तों जलमार्ग है। और फिर ये अन्य के फैक्ट की बात की तो हमने ये इसमें एक फैक्ट बताया, यह भारत का सबसे लंबा जलमार्ग है। तो इसकी लंबाई दोस्तों कितनी है? तो लंबाई को ऐसे एरो करके दोस्तों ऐसे लंबाई इसकी अगर हम बात करें, लंबाई की बात करें, ऐसे करके लिख लेना है दोस्तों 1620 किलोमीटर, क्योंकि अलग से पॉइंट बनाना पड़ेगा या इसकी कुल लंबाई 1620 किलोमीटर, तो वो पॉइंट बनाने की जरूरत नहीं है, ऐसे शॉर्ट में कर लीजिए लंबाई 1620 किलोमीटर। ठीक है दोस्तों, एक अन्य फैक्ट में और आप लिखिएगा इसको, है ना, और एक फैक्ट लिखिएगा, यह जलमार्ग लिखिएगा मेरे साथ, यह जलमार्ग यूपी झारखंड, यूपी मतलब उत्तर प्रदेश, झारखंड और पश्चिम बंगाल, है ना, पश्चिम बंगाल तो है ही, से होकर गुजरता है। पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल आगे लिख लीजिएगा दोस्तों, से होकर गुजरता है, पश्चिम बंगाल से होकर गुजरता है। यह जलमार्ग यूपी, झारखंड और पश्चिम बंगाल से होकर गुजरता है। तो पहले राष्ट्रीय जलमार्ग के बारे में तो दोस्तों इतना कुछ लिखना था हमको। क्या क्या दोस्तों, पहली चीज़ तो दोस्तों राष्ट्र कब, 1986, कहाँ से कहाँ तक दोस्तों, इलाहाबाद से हल्दिया तक। फिर दोस्तों नदी कौन सा है, तो गंगा हुगली नदी पर बना है दोस्तों। यह भारत का सबसे लंबा जलमार्ग है, इसकी लंबाई कितनी है दोस्तों, सोलह सौ बीस किलोमीटर। और यहाँ यह जलमार्ग यूपी, झारखंड और पश्चिम बंगाल से होकर गुजरता है। ये इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, आपको जो याद रखना है। मैंने कम से कम चार बार रिपीट किया दोस्तों अभी तक, क्यों? रीज़न ये है कि यही याद हो जाएगा। कब, 1986, कहाँ से कहाँ, इलाहाबाद से हल्दिया नदी, गंगा से हुगली नदी, अन्य भारत का सबसे लंबा, फिर ये, तो ये इसके बारे में कुछ था। फटाफट लिखिए इसको बारे में, ठीक है दोस्तों।
ठीक है, तो मिटा लूँ अब इसको। अब देखिए कुछ नहीं करना, मैं क्या करूँगा, ये स्ट्रक्चर जो बना है इसको ऐसे बना रहने दूंगा और फिर जो भी चीज़ और जो मैंने लिखी है वो मिटा देता हूँ। जो स्ट्रक्चर बना है इसको लिमिट बना रहेगा, ये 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 ये। अब ये भी मैं पहले की जगह मैं दूसरा कर दूंगा। आप लोग डालिए हेडिंग राष्ट्रीय जलमार्ग सेकंड, आप लोग डालिए दोस्तों राष्ट्रीय जलमार्ग सेकंड। और फिर इसके बाद मैं, मैं यहाँ लिख देता हूँ दोस्तों राष्ट्रीय जलमार्ग सेकंड। ठीक है, ये हो गया। अब कब, कब दूसरा जलमार्ग कब बना, तो दोस्तों इसी के जस्ट दो साल बाद 1988। अब दोस्तों बुक में लिखा होगा डेट, तो डेट याद नहीं करनी है, ये सिर्फ वर्ष याद रखना। डेट याद करने के चक्कर रहेंगे तो भूल जाएंगे, सिर्फ वर्ष याद रखिएगा। कब, तो 1988 में इसे राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया। इसमें भी लिखना है 1988 में इसे राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया। लिख लीजिएगा दोस्तों, इसे राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया। मेरे साथ साथ लिखिएगा आप लोग भी, घोषित किया गया। जो भी नए हैं उनको समझ, ठीक है ना दोस्तों, समझ में आ रहा ना, मैं जो लिख रहा हूँ आपको लिखना है आप, ठीक है ना। ये हो गया पहला चीज़। तो फिर दोस्तों कहाँ से कहाँ तक, तो दोस्तों ये असम के, असम का एक जिला है दोस्तों, असम है दोस्तों, असम में, असम राज्य दोस्तों पूर्वी राज्य है, असम के, असम में सदिया से, असम में एक जिला दोस्तों सदिया से धुबरी तक, असम में एक प्लेस है दोस्तों, असम से सदिया से धुबरी, धा है सॉरी दोस्तों, धा से धनुष वाला है, धा से धनुष, धुबरी। तो कहाँ से कहाँ तक दोस्तों, असम में, असम में सदिया से धुबरी तक विस्तारित है इसका, है ना। कहाँ से कहाँ है दोस्तों, असम में सदिया से धुबरी, ठीक है दोस्तों। नदी दोस्तों कौन सी है, तो दोस्तों असम में सबसे बड़ी नदी कौन सी बहती है दोस्तों, ब्रह्मपुत्र नदी। तो मैं नदी का अगर नाम लिखूं तो दोस्तों कहाँ पर है दोस्तों, नदी कौन सी है दोस्तों, तो ब्रह्मपुत्र नदी है, ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है दोस्तों। तो ब्रह्मपुत्र नदी, देखो फिर से मेरे साथ बोल पढ़िएगा दोस्तों, राष्ट्रीय जलमार्ग सेकंड कब, 1988 में से राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया। कहाँ दोस्तों, असम में सदिया से धुबरी तक इसका विस्तारित है, है ना। और ये नदी कौन सी है, तो दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी है, ठीक है दोस्तों। और इसमें तीसरा चौथा और कोई पॉइंट इसमें अन्य नहीं लिखना है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। इसमें बस आपको इतना ही याद रखना है, कब दोस्तों 1988 में, कहाँ से कहाँ तक दोस्तों, असम में सदिया से धुबरी तक दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी पर बना है। बस इसमें इतना ही फैक्ट, तीन चीज़ आपको इसमें पढ़ना था और चौथी चीज़ कुछ भी नहीं लिखनी है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये होगा सेकंड राष्ट्रीय जलमार्ग। अन्य को मैंने इसलिए लिखा दिया कि किसी में फैक्ट में लिखाना होता है तो इसलिए लिखाया है, इसमें कुछ नहीं है दोस्तों। तो ये दोस्तों आपको याद रखना, ठीक है दोस्तों। तो ये दोस्तों हो गया राष्ट्रीय जलमार्ग सेकंड। आपको ये याद जरूर रखना कि आपको ऐसे ही दे सकता है कि राष्ट्रीय जलमार्ग वन, राष्ट्रीय जलमार्ग टू, राष्ट्रीय जलमार्ग थ्री, राष्ट्रीय जलमार्ग फोर। अब ये दे दिया और इसमें सामने दे देगा नदियाँ, इधर उधर करने के लिए चारों अलग ऊपर नीचे नदियाँ कर देगा और फिर कहेगा मिलान करिए, है ना, वो जो आते हैं ना, या दे देगा दो सामने दो सही दे देगा, दो नदियाँ सही मिलान कर देगा और दो गलत मिलान कर देगा, तो और नीचे दे देगा निम्नलिखित में तो कौन सा सही मिलान है, तो आपको ये भी बताना रहेगा। तो ये याद रखना है कि राष्ट्रीय जलमार्ग फर्स्ट किस नदी पर है, राष्ट्रीय जलमार्ग सेकंड किस नदी पर है, राष्ट्रीय जलमार्ग थर्ड किस नदी पर है, कब इनका निर्माण हुआ है, कब इसे इन्हें जल राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया, बस इतना याद रखना है। कौन सा सबसे लंबा है वो तो पता ही चल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये चीज़ें बाकी जहाँ से जहाँ तक जा रहा है वो भी आपको दोस्तों याद ध्यान में रखना है बस, ठीक है दोस्तों। तो राष्ट्रीय जलमार्ग सेकंड के बारे में बात हो गई दोस्तों। अब हम लोग थर्ड की बात करते हैं, ठीक है। स्ट्रक्चर वही रहेगा दोस्तों, इसको मैं मिटा देता हूँ दोस्तों, थर्ड, ठीक है दोस्तों। अब ये कब दोस्तों, तो ये दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे, ठीक है दोस्तों, उन्नीस सौ तिरानवे में दोस्तों इसे राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया। बात की अगर हम डेट की बात करें दोस्तों तो चौबीस नवंबर करके, ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो उन्नीस सौ तिरानवे वो जरूर नहीं, बस खाली डेट ये याद रखना कि कब दोस्तों, तो उन्नीस सौ तिरानवे दोस्तों। फिर इसके बाद दोस्तों कहाँ दोस्तों, तो अगर हम इसकी कहाँ की बात करें तो कहाँ की बात में ही दोस्तों इसमें नदी नहीं है दोस्तों, देखिए देखिए दोस्तों इसमें मैं कहाँ की मैं बात करूँ तो वही मैं बता दे रहा हूँ। तो केरल के पश्चिमी तट, केरल के दोस्तों पश्चिमी तट पर स्थित, पश्चिमी तट पर स्थित, ठीक है दोस्तों, पश्चिमी, केरल के पश्चिमी तट पर स्थित। तो राष्ट्रीय जलमार्ग थर्ड कब बना, उन्नीस सौ तिरानवे में। कहाँ पर है दोस्तों, केरल के पश्चिमी तट। वास्तव में बात बोले अगर इसको मैं बताऊं तो दोस्तों ये नहर में बनाया गया है। कहाँ पर दोस्तों, ये नहर पर बन निर्मित एक राष्ट्रीय जलमार्ग है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। मैंने बताया कि नदियों में भी बन सकता है, नहर पर भी बन सकता है जलमार्ग। तो यह केरल में कब दोस्तों, उन्नीस सौ तिरानवे में। कहाँ, तो केरल के पश्चिमी तट पर स्थित है। नदी दोस्तों इसमें नहीं लिखना है दोस्तों, ठीक है, केरल के पश्चिमी तट पर दोस्तों, कहाँ पर दोस्तों, नहर पर यह निर्मित एक जलमार्ग है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो ये अन्य में बात इसमें करना है, यह भारत का लिखना है इसको, यह अन्य में लिखना है दोस्तों, यह भारत का, यह भारत का प्रथम राष्ट्रीय जलमार्ग, राष्ट्रीय जलमार्ग है जहां 24 घंटे, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट, 24 घंटे नौकायान, नौकायान की सुविधा की सुविधा है। ठीक है ना दोस्तों, यह भारत का प्रथम राष्ट्रीय जलमार्ग है जहां 24 घंटे नौकायान की सुविधा है। ठीक है दोस्तों, कौन सा दोस्तों? तीसरा। तो तीसरा पहला ऐसा राष्ट्रीय जलमार्ग है जहां पर दोस्तों 24 घंटे हम लोग नौकायान की सुविधा उपलब्ध है दोस्तों। तो ये तीसरे के बारे में कुछ याद होगा। पहली चीज़ दोस्तों, कब कब बना तीसरा? तो उन्नीस सौ तिरानवे में। कहाँ है दोस्तों? तो केरल के पश्चिमी तट पर दोस्तों स्थित है। ये नहर पर बनाया गया एक राष्ट्रीय जलमार्ग है। तीसरी बात करें अन्य में, इसमें एक फैक्ट लिखना, नदी तो मैंने बता दी, इसमें नदी कोई नहीं है। तो इसमें अन्य की बात करें तो यह भारत का प्रथम राष्ट्रीय जलमार्ग है जहां 24 घंटे नौकायान की सुविधा है। ठीक है दोस्तों, तो ये तीसरे राष्ट्रीय जलमार्ग की बात हो गई। ठीक है, फिर मैं मिटालता हूं दोस्तों, अब फिर वही स्ट्रक्चर रहेगा। तो आपको जो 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 मैं लिखाता हूँ, मतलब जैसे मैंने कब लिखाया तो उस वाले राष्ट्रीय जलमार्ग थ्री में कब लिखा, फिर कहाँ, फिर इसके बाद आने कर लिया, ये तीस, फिर इसके बाद ये लिखने की कोई जरूरत नहीं थी नदी वाला, क्योंकि नदी है ही नहीं। बट मैंने स्ट्रक्चर बना रखा है एक बार कि जब नदी जहाँ रहेगी, सिर्फ इसी में नदी नहीं है, बाकी सब में नदी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अब मैं इसमें इसके इसको कर देता हूँ कौन सा, चौथा। तो इसके बाद फिर ये, अब इसके बाद इसकी बात आती है, फिर ये कब बना अब, तो राष्ट्रीय जलमार्ग फोर दोस्तों जो इसकी बात करें तो ये बना है दोस्तों 2008 में। 2008 में इसे राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया। लिख लीजिएगा दोस्तों, 2008 में इसे राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है। ठीक है दोस्तों, कब की बात करते हैं तो मैंने बता दिया 2008 में इसे राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया। तीन चार बार मैं बोल देता हूँ ताकि आपको लिखने में जल्दी हो जाए और दूसरी चीज़ आपको याद हो जाए, बैठ जाए दिमाग में। कहाँ की अगर हम बात करें दोस्तों तो कहाँ से पहले दोस्तों ये जानिए किस नदी पर है दोस्तों। तो कहाँ पर है दोस्तों, किस नदी पर मैं बता देता हूँ पहले। तो ये इसमें आपको लिखना है गोदा, कृष्णा एवं गोदावरी नदी के बीच में, कृष्णा एवं गोदावरी, कौन कौन से दोस्तों दो नदी हैं, कृष्णा एवं गोदावरी नदी के बीच में ये जो है जलमार्ग बनाया गया है। ठीक है दोस्तों, चौथा जलमार्ग कहाँ किस नदी बना, तो कृष्णा एवं गोदावरी नदी पर बना है। ठीक है दोस्तों, फिर आप कहाँ से कहाँ तक की अगर हम बात करें दोस्तों तो ये दोस्तों काकीनाड़ा, काकी नाड़ा से पुडुचेरी, पुडुचेरी, ठीक है दोस्तों, काकीनाड़ा से पुडुचेरी। कब की बात हो गई, 2008। कहाँ दोस्तों, तो काकीनाड़ा से पुडुचेरी नदी दोस्तों कृष्णा से एवं कृष्णा एवं गोदावरी नदी के बीच में, ये डेल्टा के बीच में बनाया गया है। कृष्णा एवं गोदावरी नदी के बीच का जो क्षेत्र है, मैंने बताया डेल्टा बनाते, नदियां पढ़ाई थी, मैंने बताया आपको कि वहाँ पे क्या हो, डेल्टा बनते, उन्हीं डेल्टाओं के बीच में ये जलमार्ग बनाया गया है दोस्तों, क्योंकि वहाँ मैंने बताया आपको बहुत छोटी छोटी सी नदियाँ भी हैं। ठीक है दोस्तों, तो कृष्णा एवं गोदावरी नदी के बीच में बनाया गया है ये, तो इसको याद रखिए, कृष्णा एवं गोदावरी नदी आपको याद रखना है बस। ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, तो कृष्णा क्योंकि छोटी नदियाँ नहीं पूछी जाएंगी, ये पूछा जाएगा कृष्णा एवं गोदावरी नदी के बीच में ये बना है। तो और ये कहाँ से कहाँ तक दोस्तों, काकीनाडा से पुडुचेरी तक। ठीक है दोस्तों, पुडुचेरी दोस्तों अगर हम बात करें दोस्तों, पांडिचेरी दोस्तों केंद्र शासित प्रदेश हमारा है ना वो, तो वही है जी दोस्तों। ठीक है, अन्य दोस्तों इसमें नहीं लिख रहा है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, फिर दोस्तों ये हो गई हमारी तीसरे की, चौथे की बात। कब की बात हो गई तो 2008, ठीक है दोस्तों। कहाँ की बात करें तो काकीनाडा से पुडुचेरी। नदी की अगर हम बात करते हैं तो कृष्णा से गोदावरी नदी की बात हो गई दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो तीसरा भी हो गया दोस्तों। अब चौथा दोस्तों, सॉरी, अब इसके बाद दोस्तों पांचवा, दोस्तों पांचवा, पांचवा भी दोस्तों आप, आपका कब बना है पांचवा दोस्तों? तो अगर हम पांचवा बात करें दोस्तों तो ये भी दोस्तों 2008 में इसका ही, इसे भी राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है पांचवे को भी दोस्तों। और ये कहाँ, ये नदी दोस्तों, पहले नदी देखिए दोस्तों, नदी कौन सा है दोस्तों? तो ये दोस्तों ब्राह्मणी नदी। कौन सी दोस्तों? ब्राह्मणी नदी दोस्तों, ब्राह्मणी नदी। ब्राह्मणी नदी दोस्तों मैंने कहाँ पढ़ाई थी आपको बताया ना, मैं बता देता हूँ वैसे। ब्राह्मणी नदी दोस्तों मैंने आपको बताई थी दोस्तों, महानदी एवं गंगा नदी के बीच का जो डेल्टा है दोस्तों, उसमें मैंने बताई थी दोस्तों ब्राह्मणी नदी। आपको मैंने बताया था झारखंड या जो क्या कहते हैं छत्तीसगढ़ वाला जो एरिया है वहाँ पे दोस्तों मैंने आपको ब्राह्मणी नदी पढ़ाई थी दोस्तों, ठीक है दोस्तों। छत्तीसगढ़ और जो उड़ीसा से होते हुए दोस्तों ये ब्राह्मणी नदी क्या है दोस्तों, बंगाली खाड़ी में दोस्तों गिर जाती है। ये मैंने पढ़ा रखा है दोस्तों आपको नदियों में। तो ब्राह्मणी नदी पे दोस्तों ये पांचवा राष्ट्रीय जलमार्ग बनाया गया है। कहाँ दोस्तों है? तो दोस्तों ये आपको याद रखना तलचर से, तो सॉरी दोस्तों तलचर, ये दोस्तों ये उड़ीसा है दोस्तों, आपको याद रखने के तलचर उड़ीसा में ही है दोस्तों। और धमरा, तलचर से दोस्तों धमरा, ऐसे याद रखिएगा, तलचर से धमरा कहाँ दोस्तों? तो उड़ीसा में है दोनों चीज़ें ये, उड़ीसा, ठीक है दोस्तों। तलचर से धमरा दोस्तों उड़ीसा। ब्राह्मणी नदी, ठीक है दोस्तों, ब्राह्मणी नदी तलचर से धमरा दोस्तों दोनों चीज़ उड़ीसा में है दोस्तों। तो ये पांचवा यहाँ बनाया गया है, ठीक है। अन्य में दोस्तों इसके भी कुछ नहीं लिखना है। कब की बात हो गई दोस्तों? पांचवा राष्ट्रीय जलमार्ग 2008। कहाँ से कहाँ तक? तो तलचर से दोस्तों धमरा तक कहाँ है। नदी कौन सी दोस्तों? तो ब्राह्मणी नदी है। ब्राह्मणी नदी याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट नदी है दोस्तों। ये दोस्तों पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय जलमार्ग फाइव किस नदी पर बना हुआ है, तो ब्राह्मणी नदी पर बना हुआ है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। ये हो गया दोस्तों पांचवा, हो गया ना दोस्तों, समझ में आ रहा है मतलब राष्ट्रीय जलमार्ग फाइव कब दोस्तों? तो 2008। कहाँ दोस्तों? तो तलचर से धमरा। नदी कौन सी? तो, तो ब्राह्मणी नदी। बहुत ही सिंपलीफाई में आराम से दोस्तों आप लिख लीजिए, ज़्यादा वो नहीं रहेगा, ठीक है। पांचवी की बात हो गई। इसके बाद दोस्तों छठा, अब ये छठे में भी दोस्तों अन्न को मिटा देते हैं, कोई मतलब नहीं है, अन्न का जितना फैक्ट होना चाहिए वो दोस्तों हो चुका है। छठा दोस्तों कब बना? तो दोस्तों इसकी बात करेगा तो 2013 में दोस्तों ये बना है ये, ठीक है। 2013 में इसे राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है। ये मैं इसे कर दे रहा हूँ घुमा के छठा, ठीक है दोस्तों, तो राष्ट्रीय जलमार्ग छः आपको लिखना है। तो छठे में आपको याद रखना है कि ये कब बना है दोस्तों, तो 2013 में दोस्तों। नदी दोस्तों कौन सी है दोस्तों, तो बराक नदी। इस नदी के बारे में अभी थोड़ा बताता हूँ, बट पहले मैं इसको लिखा देता हूँ कि ये किस नदी बना है दोस्तों, बराक नदी। ठीक है दोस्तों, बराक नदी बना, याद रखना ये राष्ट्रीय जलमार्ग छठा किस नदी पर दोस्तों, बराक नदी बना है। कहाँ दोस्तों, कहाँ से कहाँ तक दोस्तों, तो लखीपुर से, यह दोस्तों असम की बात हो रही है दोस्तों, ठीक है, ये असम की बात हो रही है, लखीपुर से भागा, भांगा ऐसे लिखा होगा, भांगा, लखीपुर से भांगा तक ये बना हुआ है, लखीपुर से भागा। ठीक है दोस्तों, कहाँ की बात करें तो लखीपुर से भांगा, नदी की बात करें तो, तो बराक नदी। कब बना तो दोस्तों चौदह सोलह। तो दोस्तों ये कुछ, ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों फिर से इसको देखिए, राष्ट्रीय जलमार्ग छठा, तो कहाँ पर दोस्तों, कब दोस्तों 2013, कहाँ दोस्तों लखीपुर से भागा, नदी कौन सी, बराक नदी। तो दोस्तों नराक बराक नदी की अगर हम बात करें दोस्तों, तो ये दोस्तों कितने राज्यों से, मैं तो बता दूं मैं, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, असम से होते हुए दोस्तों जाके बंगाली खाड़ी में दोस्तों गिरती। तो ये ये लगभग अपने भारत में दोस्तों लगभग 900 किलोमीटर तक प्रवाहित होती है, यानी 900 किलोमीटर तक होती हुई जाती है, फिर ये जाके बंगाली खाड़ी में दोस्तों गिर जाती है। तो बराक नदी की अगर हम बात करें तो भारत में काफ़ी बड़ी नदी है दोस्तों, नॉर्थ ईस्ट राज्यों में दोस्तों बहुत बड़ी नदी के रूप में इसको गिना जाता है। और ये लगभग कितने, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम एवं दोस्तों असम से होते हुए दोस्तों ये बंगाली खाड़ी में जाके गिर जाती है। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ इसमें फैक्ट थे दोस्तों ये बराक नदी के बारे में। तो दोस्तों छः के छः राष्ट्रीय जलमार्ग हमारे हो गए। मैं अगर रिवीजन कराऊं दोस्तों तो पहला राष्ट्रीय जलमार्ग किस नदी बना हुआ है, तो दोस्तों हुगली एवं गंगा नदी पे बना हुआ है। कब बनाया गया है, तो दोस्तों उन्नीस सौ छियासी में बनाया गया है। और कहाँ से कहाँ तक की अगर हम बात करें तो इलाहाबाद से हल्दिया तक। ठीक है दोस्तों, दूसरा राष्ट्रीय जलमार्ग की बात हम अगर करें तो वो दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी बना गया है। कब बनाया गया है दोस्तों, तो दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठासी में बनाया गया। कहाँ से कहाँ तक, तो असम के सदिया से धुबरी तक विस्तारित है। तीसरी अगर हम बात करें दोस्तों, तीसरी राष्ट्रीय जलमार्ग की अगर हम बात करें तो दोस्तों ये बना है केरल के पश्चिमी तट पर बना गया है। कब बनाया गया था दोस्तों, उन्नीस सौ तिरानवे में बनाया गया है। और दोस्तों ये एक नहर पे बनाया गया है। ठीक है दोस्तों, फिर इसके बाद हम चौथे राष्ट्रीय जलमार्ग की बात करें तो दोस्तों कब बना है दोस्तों, तो उन्नीस सौ तिरानवे में बना है दोस्तों, सॉरी दोस्तों 2008 में बना है दोस्तों, नहीं दोस्तों सॉरी दोस्तों, दो के बाद सर दोस्तों तीसरा आएगा, तो तीसरा हम्म हम्म चौथा ही पढ़ा रहा था मैं, सॉरी दोस्तों, राष्ट्रीय जलमार्ग फोर्थ में पढ़ा रहा था। तीसरा तो मैंने बताया कि ये केरल के पश्चिमी तट बना है। और चौथा फिर दोस्तों क्या था, राष्ट्रीय जलमार्ग बना है, कब बना है दोस्तों, तो दो हज़ार आठ में बनाया गया है। और फिर दोस्तों कहाँ से कहाँ तक विस्तारित है दोस्तों, तो दोस्तों ये किस नदी बनाया गया सबसे पहले, तो गो, गोदावरी एवं कृष्णा नदी पर। कहाँ से कहाँ तक अगर हमने बात की थी दोस्तों, तो काकीनाडा से दोस्तों पुडुचेरी तक, चौथा की बात हो गई। पांचवी दोस्तों कब बनाया गया, तो ये भी दोस्तों दो सौ दो हज़ार आठ में। नदी की अगर हम बात करें दोस्तों तो किस नदी दोस्तों बनाया गया, तो ब्राह्मणी नदी बनाया गया। कहाँ से कहाँ तक अगर हम बात करें तो तलचर से धमरा, जो दोस्तों उड़ीसा में।
छठे की अगर हम बात करें दोस्तों तो ये दोस्तों छठा कब बनाया गया दोस्तों? 2013 में बनाया गया है। इसके बाद अगर हम बात करें दोस्तों ये किस नदी पर है तो दोस्तों ये जाके क्या कहते हैं, ब्रह्मपुत्र नदी पर है, सॉरी दोस्तों बराक नदी पर है दोस्तों, क्योंकि हाँ बराक नदी पर है। फिर इसके बाद कहाँ से कहाँ तक अगर हम बात करें तो दोस्तों ये क्या कहते हैं, मैंने क्या लिखा है, कंफ्यूज हो गया, अरे यार, हम्म, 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 मैंने यहाँ लिखा है तो है, हाँ लखीपुर से भागा, लखीपुर से भागा, छठा दोस्तों लखीपुर से भागा बराक नदी पर, कब दोस्तों? 2013 में। ठीक है दोस्तों, तो ये छह राष्ट्रीय जलमार्ग थे, आपको याद कैसे रखना है, कौन सा जलमार्ग किस नदी पर है और कौन सा जलमार्ग कहाँ पर बना है। सबसे ज़्यादा दो फैक्ट ये इंपॉर्टेंट। तीसरा, कभी भी अगर पूछ लेता कि कहाँ से कहाँ तक गया है कौन सा जलमार्ग, तो कभी जब ज़्यादा डीप में जाएगा दोस्तों तब आपसे ये पूछेगा, वरना आपसे दो ही क्वेश्चन पूछ सकता है, कब बना था, दूसरा किस नदी पर है, बस ये पूछेगा आपसे। अदरवाइज इसे ज़्यादा जब डीप में जाएगा तो आपसे भले ही पूछ सकता है। इसलिए मैंने तीनों लेयर आपको बता दी है। अब आप लोग इसको तैयार कर लीजिएगा, रिवीजन करिएगा दोस्तों, दो से तीन बार इसको बार बार पढ़िएगा, आपको रिवीजन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों <clears throat> तो इसी के साथ दोस्तों हमारा ये राष्ट्रीय जलमार्ग वाला खत्म होता है। बट इसमें देखो दोस्तों, मैं आपको इसका एक डायग्राम बना देता हूँ। ठीक है दोस्तों, एक डायग्राम मैं बना देता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा कहाँ पे कौन सा है दोस्तों। देखिए छोटा सा मैं भारत बना दे रहा हूँ दोस्तों, छोटा सा, उसी में आपको थोड़ा समझा देता हूँ इसको मैं कि कहाँ पे कौन सा बना हुआ है। ठीक है दोस्तों, छोटा सा बना दे रहे हैं हम लोग इसको। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा कुछ प्यारा भारत हो गया दोस्तों। इस प्यारे भारत में अगर हम बात करें तो पहला राष्ट्रीय जलमार्ग दोस्तों हमारा यहाँ यूपी में इलाहाबाद है ना, से पश्चिम बंगाल के हल्दिया तक, ये हो गया पहला राष्ट्रीय जलमार्ग दोस्तों। सेकंड जलमार्ग की अगर हम बात करें दोस्तों तो दोस्तों ये यहाँ पर है दोस्तों असम में, यहाँ पे दोस्तों असम में ऐसे फैला हुआ है। ठीक है दोस्तों, ये हो गया सेकंड राष्ट्रीय जलमार्ग की बात हो गई असम के ब्रह्मपुत्र नदी पर। थर्ड की अगर हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पे दोस्तों केरल में वो ऐसे विस्तारित है। ठीक है दोस्तों, फिर इसके बाद दोस्तों पांचवें की अगर हम बात करें तो पांचवा भी दोस्तों ऐसे करके ऐसे है, जो कहाँ पर है, है ना, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा दोस्तों, चौथा कहाँ पे दोस्तों, तो गोदावरी एवं कृष्णा नदी के बीच में दोस्तों है। फिर दोस्तों पांचवा बात करें तो वो ऐसे उड़ीसा में दोस्तों ऐसे फैला हुआ है। ठीक है दोस्तों, और छठा बात करें तो दोस्तों यहाँ पर ऐसे। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ ऐसे छोटे छोटे राष्ट्रीय जलमार्ग हैं दोस्तों, पहला, दूस-, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा। ठीक है दोस्तों, तो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फाइव, सिक्स, है ना, ये सेकंड। तो ये छह राष्ट्रीय जलमार्ग थे जो इस भारत में इस जगह लोकेशंस पे हैं दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हमारा ये दोस्तों ख़त्म होता है। कल अब हम लोग देखते हैं क्या क्लास जो भी कल रहेगा नया टॉपिक, ठीक है, पढ़ेंगे हम लोग। तो दोस्तों हम लोग दोस्तों कल जैसे कि देखते हैं दोस्तों, या तो हम सोच रहे हैं दोस्तों मिनरल शुरू करें कल का टॉपिक है, या तो दोस्तों मिट्टियाँ शुरू करें। तो देखिए कल जो भी होगा पढ़ाते हैं दोस्तों, देखें, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, या तो आप लोग कमेंट करके बताइए क्या पढ़ाना है, जो भी पढ़ाना होगा आप लोग खुद ही बताइए कमेंट करके, नहीं पढ़ा बताएंगे तो फिर मैं टॉपिक बता दूंगा आपको पढ़ाना, ठीक है। तो दोस्तों दोस्तों हम लोग कल मिलते हैं। हाँ दोस्तों, अगर मेरी क्लास अगर अच्छी आज के लिए दोस्तों थोड़ा सॉरी, क्योंकि थोड़ा मैं बाहर से होके आया तो थोड़ा दोस्तों वो था क्योंकि है ना, ठीक है। तो दोस्तों इसलिए थोड़ा मुझे रेस्ट नहीं कर पाया, तो थोड़ा अजीब सा हो रहा था, बट मुझे क्लास लेनी ज़रूरी थी, इसलिए मैंने दोस्तों क्लास ली है। तो दोस्तों हम लोग कल फिर मिलेंगे दोस्तों। और दोस्तों हम लोग, और अगर आपको मेरी क्लास दोस्तों अच्छी लगी हो दोस्तों तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और दूसरों दोस्तों को दूसरों को भी शेयर करें, बताएं दोस्तों दूसरों को कि यहाँ पे इस तरह की पढ़ाई हो रही है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हम लोग फिर कल मिलते हैं, चलिए दोस्तों, ओके बाय।